हेलो एवरीवन, मैं ROSHAN SIR आपका स्वागत करता हूं पावर जनरेशन के क्लास में। आज हम लोग यूनिट वन को कंटिन्यू करेंगे। यूनिट वन में हम लोग पढ़ रहे थे बेसिक ऑफ पावर जनरेशन, ठीक है, जिसमें हम लोग पढ़े थे पावर जनरेशन का डिफिनीशन और उसमें बताए थे कि पावर जनरेशन एक ऐसा सब्जेक्ट होता है जिसमें हमको पढ़ाया जाता है कि how we convert any sources of energy into the electrical energy, मतलब हम लोग किस तरह से इलेक्ट्रिक एनर्जी को या electricity को जनरेट कर सकते हैं, बना सकते हैं, ठीक है। फिर हम लोग पढ़े थे कि electricity को बनाने के लिए कौन-कौन सा सोर्सेस है और फिर फिर उस सोर्सेस का क्लासिफिकेशन पढ़े थे। तो जो भी बच्चे उस लेक्चर को नहीं देखे हैं वो पहले आप उस लेक्चर को देख लेंगे, ठीक है। आज के सेशन में हम लोग पढ़ेंगे importance of electricity in our life, ठीक है। हमारे लाइफ में या आपके लाइफ में electricity का क्या महत्व है। तो आपको पता होगा कि electricity क्या है, एक सेकेंडरी सोर्स ऑफ एनर्जी है। बड़ा इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव का क्वेश्चन याद रखेंगे। सेकेंडरी एनर्जी सोर्स कहने का मतलब होता है कि ऐसा कोई भी एनर्जी जो प्राइमरी एनर्जी सोर्सेज के मदद से बनाया जाता है, ऐसे को हम लोग क्या कहते हैं, सेकेंडरी एनर्जी सोर्स कहते हैं, ठीक है। अब याद रखना है कि पूरे साइंस के द्वारा जो सबसे महत्वपूर्ण या बहुत अच्छा कोई खोज हुआ है वो electricity का हुआ है, क्योंकि आज का जो आप एनवायरनमेंट देख रहे हैं या आज का जो आपका लाइफ स्टाइल हो गया उसमें electricity आपके हर एक पल आपके साथ रह रहा है, ठीक है। आप जो भी अप्लायंसेस यूज़ कर रहे हैं या इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स यूज़ कर रहे हैं, सब में कहीं ना कहीं electricity का एप्लीकेशन होता ही है। तो यही आज हम लोग पढ़ेंगे कि क्या-क्या इंपॉर्टेंस एप्लीकेशन है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ठीक है। देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कि electricity is a secondary source of energy. कह रहा है कि electricity secondary source of energy होता है। Electricity is one of the most important blessing that science has given to the mankind. कह रहा है कि साइंस के द्वारा जो सबसे महत्वपूर्ण कोई काम किया गया है, कोई इन्वेंशन किया गया है, उसमें सबसे बड़ा इन्वेंशन जो है वह electricity जनरेट करना है, ठीक है। आज का जो मॉडर्न लाइफ है वो सारा का सारा जो है electricity पर डिपेंड हो चुका है। आप अपने घर में भी देख रहे होंगे कि डेली आप कोई ना कोई ऐसा अप्लायंसेस या इस तरह का इलेक्ट्रॉनिक गैजेट आप यूज़ कर रहे हैं जो electricity पर ही बेस्ड काम कर रहा है। चाहे आप अपना मोबाइल चला रहे हो उसके लिए भी चार्जिंग के लिए electricity चाहिए, आप अपना लैपटॉप चला रहे हो उसके भी चार्जिंग के लिए आपको electricity चाहिए, आप किचन में काम कर रहे हैं तो किचन में आपको चिमनी चलाना है, माइक्रो ओवन चलाना है, रेफ्रिजरेटर चलाना है, टीवी देखना है, मूवी देखना है, या आप म्यूजिक सिस्टम सुन रहे हैं, तो वो सारा का सारा जो है electricity पर डिपेंड है। तो ये इंपॉर्टेंस है। तो चलिए इंपॉर्टेंट देखते हैं। पहला क्या कह रहा है, It is used for lightening room, commercial place, जिसको मार्केट कह रहे हैं, and lightening the street light on the road. कह रहा है कि सबसे इंपॉर्टेंट जो एप्लीकेशन है electricity का वो क्या है, हमारे घर में या मार्केट में, या आप देखते होंगे कि जब शाम होता है तो रोड साइड जो है स्ट्रीट लाइट आपका जला हुआ रहता है। तो सबसे पहला जो electricity का जो सबसे इंपॉर्टेंट काम है वो क्या है, लाइटनिंग रूम। आप अपने रूम में प्रकाश करते हैं या मार्केट में आप देखते हैं कि जो भी मार्केट जो है जैसे शाम होता है पूरा चकाचौंध हो जाता है, वो कस्टमर को अट्रैक्ट करता है अपनी ओर। तो कहीं ना कहीं वो लाइटिंग उसका बहुत ज़्यादा योगदान देता है कस्टमर को अपनी ओर अट्रैक्ट करने के लिए। फिर आप देखते होंगे जितना हाईवे है या आपका जो स्ट्रीट है या जो सड़क है उसमें भी स्ट्रीट लाइट लगा हुआ रहता है फॉर सेफ्टी पर्पस के लिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या है, with the help of electricity we can operate electric appliances like microwaves, washing machine, toaster, refrigerator, AC, electric blower, heater, chimney etcetera. कह रहा है कि आप electricity के मदद से आपके जो घर में जितना भी अप्लायंसेस है, चाहे वो आप माइक्रोवेव्स ले लेंगे, आप देखे होंगे कि खाना बनाने के लिए हम लोग माइक्रोवेव्स यूज़ करते हैं गर्म करने के लिए, तो माइक्रोवेव्स का यूज़ आप कर सकते हैं, वॉशिंग मशीन का यूज़ कर सकते हैं कपड़ा धोने के लिए, टोस्टर है जिसके मदद से आप ब्रेड को सेक सकते हैं, गर्म कर सकते हैं, रेफ्रिजरेटर है, आप, अ, अपने खाना को प्रिजर्व करते हैं, अच्छे से रखते हैं, एसी चला रहे हैं, इलेक्ट्रिक ब्लोअर है, ठंडे के सीज़न में आप देखे होंगे कि हम लोग घर में हीटर ब्लोअर चलाते हैं जिससे कि रूम का टेम्परेचर बढ़ जाता है। फिर आप किचन में देखे होंगे कि आपका जो ब्लोअर लगा हुआ है, चिमनी लगा हुआ है, all work on the electricity. Clear हो रहा है? चलिए नेक्स्ट है क्या है, in factory heavy machine are operated by the help of electricity. अगर आप फैक्ट्री में चले गए तो वहां भी जो बड़ा-बड़ा मशीन सब रहता है वो सारा का सारा electricity पर ही चलता है। आप किसी भी इंडस्ट्रीज में चले जाएंगे वहां पर आप देखेंगे कि उस इंडस्ट्रीज में जो बड़ा-बड़ा मशीन लगा हुआ है वो सारा का सारा electricity पर काम करता है, ठीक है। फिर क्या है next, computer and robots are also operated by electricity. कहता है कि बड़े-बड़े आप सॉफ्टवेयर कंपनी में चले जाएंगे, आप कॉल सेंटर में चले जाएंगे, तो वहाँ जितना सारा कंप्यूटर है या ऑनलाइन सेंटर जहाँ आपका एग्जाम होता है वहाँ भी आप नोटिस करेंगे कि इतना सारा कंप्यूटर है, उसको भी चलाने के लिए आपको electricity का जरूरत पड़ रहा है। फिर बहुत सारा ऐसा इंडस्ट्रीज में चले जाएंगे जहां पर रोबोट की मदद से काम होता है, वो पूरा रोबोट जो है वह electricity पर काम करता है। तो आप नोटिस करेंगे कि electricity का कितना इंपॉर्टेंस है आपके life में, इंडस्ट्रीज में। इवन अभी आप नोटिस कर रहे हैं कि electricity की मदद से एग्रीकल्चर में भी यूज होता है, ठीक है। एग्रीकल्चर में हम लोग क्या करते हैं, पंप को चलाने में यूज़ होता है, थ्रेसर को चलाने में यूज़ होता है, या बड़ा-बड़ा और जो भी मशीन है उसका ही एप्लीकेशन करते हैं उसको चलाने के लिए।
फिर ट्रांसपोर्ट में भी आप नोटिस करेंगे कि ट्रांसपोर्ट में भी मेजर एप्लीकेशन है, चाहे इलेक्ट्रिकल ट्रेन हो, इलेक्ट्रिकल कार हो, या इवन एरोप्लेन का जो सिग्नल सिस्टम है एयरपोर्ट पर काम कर रहा है, वो सारा का सारा electricity पर ही बेस्ड है। तो और भी हम लोग पॉइंट देखते हैं, ठीक है। चलिए चलिए अब हम लोग क्या करेंगे, और भी इंपॉर्टेंस देख रहे हैं, तो उसमें नेक्स्ट इंपॉर्टेंस क्या है पांचवा में, electricity is useful in transportation, like electric train, electric car are operated by electricity. It is also helpful in operating of signal system, है ना। क्या कह रहा है कि electricity का और भी मेजर एप्लीकेशन है, कहाँ पर है, ट्रांसपोर्टेशन में। आप नोटिस करते हैं कि अभी जो ट्रेन चल रही है वो सबसे ज़्यादा अब जो है इलेक्ट्रिकल के मदद से चल रही है, ठीक है। क्यों? क्योंकि जो डीजल से ट्रेन चलती थी वो क्या करते हैं, पॉल्यूशन ज़्यादा क्रिएट करते, तो उसको रिप्लेसमेंट हो रहा है इलेक्ट्रिकल के मदद से। और आने वाले एक दो साल में सारा का सारा जो है इलेक्ट्रिकल सिस्टम से ही चलेगा, ठीक है। मार्केट में भी आप देख रहे होंगे कि रोड पर अब सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स आ चुका है, ठीक है। और पूरा सिग्नल सिस्टम है, चाहे वो ट्रैफिक सिग्नल सिस्टम हो, रेलवेज का सिग्नल सिस्टम हो, या एरोप्लेन का जो सिग्नल सिस्टम हो, ठीक है। एयरपोर्ट में भी देख रहे हैं एरोप्लेन का आना जाना, वो सारा सिग्नल सिस्टम वहाँ काम कर रहा है, तो कहीं ना कहीं वो सारा का सारा electricity पर ही डिपेंड है। तो electricity का बहुत मेजर एप्लीकेशन है हमारे पूरे इन्वायरमेंट में, ठीक है। नेक्स्ट क्या है कि टेलीविज़न, रेडियो, music system, playing movies in DVD, cinemas are the most popular form of entertainment that is run through the electricity. आप नोटिस करते भी होंगे कि आप electricity के मदद से या आपके घर में जो टीवी लगा हुआ है, डीवीडी म्यूजिक सिस्टम लगा हुआ, वो सारा का सारा जो है electricity के मदद से ही चलता है। चाहे वो आप electricity डायरेक्ट जो है पावर स्टेशन से ले रहे हो, और नहीं तो आप अपने घर में भी सेटअप किए होंगे सोलर का, तो वहाँ भी आप देखे होंगे कि बैटरी से कन्वर्ट करके आप इलेक्ट्रिक एनर्जी बना रहे हैं, ठीक है। अगर आप कोई मूवी देखने के लिए किसी सिनेमा हॉल में जा रहे हैं तो वहाँ भी बड़ा सा जो प्रोजेक्टर लगा हुआ है वो भी कहीं ना कहीं electricity पर ही चल रहा है, उसका पूरा साउंड सिस्टम भी electricity पर ही चल रहा है, तो वहाँ भी electricity का एप्लीकेशन है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, electricity play an important role in medical. During the surgical operation a powerful light is used, ठीक है। X-ray, ECG equipment work by the help of electricity. क्या कह रहा है कि electricity का जो एप्लीकेशन है वो कहीं ना कहीं मेडिकल फील्ड में भी है। अगर आपको किसी तरह का सर्जिकल ऑपरेशन कराना पड़ेगा तो आप नोटिस करते होंगे कि खूब वहाँ पर ऑपरेशन थिएटर में बहुत ज़्यादा लाइट आपको जो है वहाँ पर देखने को मिलता है, क्यों? क्योंकि वो जो ऑपरेशन हम लोग करते हैं वो ज़रा भी एरर हुआ तो फिर बहुत दिक्कत हो सकता है। तो वहाँ पर electricity प्रॉपर वे में डाला जाता है, लाइट प्रॉपर वे में रहता है, ठीक है। फिर हॉस्पिटल में अगर आप चले गए तो वहाँ आप देखते होंगे बहुत सारा जो इक्विपमेंट लगा हुआ है, चाहे ईसीजी के लिए लगा हो, बड़ा-बड़ा मॉनिटर लगा हो जो पल्स नाप रहा है, ठीक है, या एक्सरे मशीन लगा हुआ है, ठीक है, तो वो सारा का सारा कहीं ना कहीं electricity पर ही काम करता है। तो मेडिकल फील्ड में भी electricity का मेजर एप्लीकेशन है, ठीक है। फिर आ जाएंगे एग्रीकल्चर में। एग्रीकल्चर में भी आप नोटिस करेंगे कि जो आपका वाटर पंप है, जो पंप हम लोग, अ, खेत पटाने के लिए कर रहे हैं, तो वो भी कहीं ना कहीं electricity के मदद से चल रहा है, ठीक है। अभी जितना बहुत सारा इक्विपमेंट ऐसा आ गया है एग्रीकल्चर में जो पूरा का पूरा electricity पर चल रहा है, चाहे वो थ्रेसर मशीन ही हो या इलेक्ट्रिकल मोटर हो, वो कहीं ना कहीं electricity के मदद से ही चलता है। तो एग्रीकल्चर में भी आप बहुत ज़्यादा electricity का एप्लीकेशन ले सकते हैं, ठीक है। फिर क्या कर रहा है, with the help of electricity we can operate lift, construction equipment. फिर एक चीज़ याद रखना है कि कंस्ट्रक्शन साइट में भी अगर आप चले जाएंगे, जहां पर बिल्डिंग बन रहा है, पुल बन रहा है या किसी भी तरह का कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा है, वहां भी electricity का ज़बरदस्त यूज होता है। मान लीजिए हमको कोई कॉमर्शियल प्लेस बनाना है, कोई मार्केट बनाना है, बिल्डिंग बनाना है, तो वहाँ भी जो कंस्ट्रक्शन साइट है वहाँ पर लिफ्ट लगा हुआ है मटेरियल को ऊपर ले जाने के लिए, वो भी ऑपरेट हो रहा है electricity के मदद से। फिर आपको अगर ड्रिल करना है तो वो भी electricity के मदद से हो रहा है। आपको वेल्डिंग करना है electricity के मदद से हो रहा है। तो बहुत बड़ा बड़ा हेवी मोटर को रोटेट कराना है electricity के मदद से। तो कंस्ट्रक्शन साइट में भी क्या है, electricity का जबरदस्त यूज है। तो क्या करा है, with the help of electricity we can operate lift, construction equipment like drilling machine, rotating heavy motor, vibrator. आप देखे होंगे कि वाइब्रेटर जहां पर अगर हमको ढलैया करना रहता है तो वहां पर वाइब्रेटर डालते हैं जिससे कि उसके गैप को भरा जाता है, तो वो भी electricity के मदद से ही चलता है, ठीक है। वेल्डिंग मशीन जो है उसमें भी हम लोग electricity का यूज़ करते हैं। तो ये कुछ मेजर एप्लीकेशन। आप क्या करेंगे, नोट बहुत अच्छे से कीजिए। जैसे जैसे आपको पढ़ा रहा हूँ, आपको पहले ही क्लास में बताया हूँ कि आप कॉपी लेके पेन लेके लेक्चर को पूरा सुनने का कोशिश करेंगे। और लास्ट हम लोग आ जाते हैं, electricity is also useful in the office work. Office work में भी electricity का मेजर एप्लीकेशन है, ठीक है। In office most of the things run on electricity like fan, AC, lift, coffee machine, biometric, ID card reader, ये सारा का सारा जो है electricity के मदद से ही चलता है। तो I think आपको पूरा समझ में आ गया होगा कि electricity का मेरे life में या आपके life में क्या इंपॉर्टेंस है। बिना electricity का आप अपना जीवन सोच ही नहीं सकते हैं, ठीक है। तो I hope आपको ये पूरा लेक्चर समझ में आ गया होगा। अब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे सोर्सेस ऑफ electricity जनरेशन का, ठीक है। तब तक आप लोग मन लगा के पढ़ते रहिए और इसका जो पीडीएफ है वो आपके लिंक में रहेगा, आप वहां से उसको अच्छे से नोट कर लेंगे, ठीक है। Thank you.